कि वोट्स अपीपल मेरा ना मैं अभी नमेंड आप देख रहे हैं ट्रू टैगी एंड इन इन इस वीडियो हम लेने वाले हैं फ़र्ष्ट इंप्रेशन ओफ रियलमी सीटू दो दिन से इस डिवाइस को यूज़ कर रहा हूं सिक्स थाउजन रुपीज वाला वेरियंट है यानि कि टूबाइ सिक्स्टीं जीवी वाला है यो पीट वन्टी टू प्रोसेसर मिलता है सारे फोन में यानि कि 2.0 गिगार्ट का ओक्तागोर प्रोसेसर लेकिन इस डि वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो बांदो सीट बैल्ट और चगदो फटे इस वर्स्ट ओफ ओ बात करते हैं बॉक्स कोंटेंट की बॉक्स में आपको एक फोन मिलता है इसी के ऊपर आपको मिल जाता है कि स्क्रीन प्रोटेक्टर फिल्म साथ यहाँ पर आपको मिलती है यूस्बी टू माइक्रो यूस्बी केबल और एक 5 वोल्ट 1 एंपियर का चार्जर तो इस डिवाइस में आपको 4000 मिली एंपार की बैटरी मिलती है और मुझे सबसे पहली इसी चीज़ की हुई है कि इसमें आपको 5 वोल्ट 1 एंपियर का चार्जर मिलता है क्योंकि 4000 मिली एंपार की बैटरी को चार्ज करने के लिएकर आप 2 एंपियर का चार्जर यूज़ करते हो तो राउंड 2 घंटे ले जाता है और यहाँ पर आप 1 एंपियर का यूज़ बाद भी इसके जो color's है और जो quality है यहाँ पर sharpness आपको एकदम perfect मिलती है लेकिन एक चीज़ यहाँ पर बड़ी disappointing वाली है कि यहाँ पर जो corner है इसपे आपको pixels की लाइन एक खतम मिलती है देन एकदम पिक्सल स्टार्ट हो जाते है तो बड़ा भद्दा लगता है ऐसा लगता है और डिस्प्ले बनाने वाला ब्रंपाल मिस्थरी था या टिलो बाकी डिस्प्ले पर आपको गोडिला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाते है जो 6000 रुपे में बिल्कुल नामुम्किन आपको 3500 मार्ड़ं की बैटरी डेक्न को मिलती है लेकिन जो 4000 मिली applied की बैटरी एं उससे आपको साथ हैहजारीन घंटे बैटरी संअक्ये आपको मांगता है है तो बात है most awaited part पर यानि के camera पर तो यहां पर रियर पर आपको मिलता है dual camera setup 13 plus 2 megapixel का जो 13 megapixel का main sensor है वो मिलता है f by 2.2 aperture के साथ और जो 2 megapixel का sensor है वो f by 2.4 साथ मिलता है depth sensing काफी अच्छी कर लेता है यह कुछ photographs आप पीछे अभी देख रहे होंगे तो depth sensing काफी अच्छी करता है और यहां पर कोई issue नहीं आता है daylight में भी और low light में भी काफी अच्छे photographs मिल जाते है 6000 रुपे की range के हिसाब से बात करें front camera की तो यहां पर आपको 5 megapixel का f by 2.0 aperture के साथ camera देखने को मिलता है तो यहां पर जो daylight में आपको selfie मिलती है वह ऐसी मिलती है जैसे हो खिला हुआ चांद लेकिन बात करें low light selfie की तो वह ऐसी लगेगी जैसे आधार card का या water ID का photograph हो तो front camera भी काफी अच्छा काम करता है रातों में फोटो लेने की बिल्कुल कोशिश ना करे में daylight में जादा अच्छी आएंगी अब यहां पर जो सबसे बड़ी कमी लगी मुझे 6000 रुपे वाली वेरियंट में इसमें आपको इस परचेज दो लेकिन उसके बाद जो इंटर्नल स्टोरेज वाला ये पॉप आपको दिखाई देगा यह आपको तंग करके रख देगा और आपकी जान खा जाएगा वैसे तो इस डिवाइस में आपको डेडिकेटिटिए डिकार्स लोट मिल जाता है और दो सिम भी एक स क 더कर, फटाक से फोन को अनलोक कर देता है, अब इस डिवाइस में खराब बात मुझे यह लगी कि अगर आपके आपके पापा C.O.O.E. अगर आपके बन दें तो आपके आपके पापा के जूते इतने बढडने वाले आप पर कि आपके यह ना रातों की नीध भाग कमी ये लगी कि जो ग्राफिक्स का ड्रोप है वो बहुत जादा है ग्राफिक्स बहुत जादा लैग करते हैं गेम बहुत देर में लोड होता है और अगर आपने multitasking करने के कोशिश की तो एक phone ऐसे लटक जाएगा जैसे कोई फासी पे तो ये था एक first impression मेरे थोड़े से time के बाद use करने के और अगर मैं एक review करूँगा तो आपको पता है कि इसमें से क्या क्या चीज निकल के आ जाएंगी तो जो आपको comparison चीए इसके बारे में जो dedicated वीडिय बता देना तो आपको उसी तरीके से वीडियो मिल जाएंगी बाकि किसी ओर अधर टोपिक पर अधर डिवाइस पर चीए तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना तो अकर वीडियो पसंद आये तो like share subscribe जो मना करतो तो मिलते है नेक्स वीडियो में thanks for watching